हेलो फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करेंगे reverse osmosis के बारे में। देखिए, अगर हम osmosis की बात करें तो ये एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसमें सॉल्वेंट के मॉलिक्यूल सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन के थ्रू सॉल्यूशन की तरफ मूव करते हैं। अब अगर हम सॉल्यूशन की तरफ ऑस्मोटिक प्रेशर से ज़्यादा प्रेशर अप्लाई कर देते हैं तो उस केस में सॉल्वेंट सॉल्यूशन से प्योर सॉल्वेंट की तरफ फ्लो करना स्टार्ट कर देता है। तो इसी फिनोमिना को हम reverse osmosis कहते हैं। देखिए, इस डायग्राम में ये यहाँ पर हो गया सॉल्ट सॉल्यूशन और ये हो गई सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन। अब अगर सॉल्ट सॉल्यूशन पर ऑस्मोटिक प्रेशर से ज़्यादा प्रेशर अप्लाई करते हैं तो सॉल्वेंट के मॉलिक्यूल सॉल्यूशन से प्योर सॉल्वेंट की तरफ शिफ्ट होना शुरू हो जाते हैं। मींस इस सॉल्ट सॉल्यूशन से वाटर के मॉलिक्यूल प्योर वाटर की तरफ शिफ्ट होना शुरू हो जाते हैं। तो इसी प्रोसेस को हम reverse osmosis कहते हैं। अब reverse osmosis technique को हम RO technique भी कहते हैं, जिसका यूज सॉल्ट वाटर या सी वाटर को ड्रिंकिंग वाटर में कन्वर्ट करने में किया जाता है और इसका यूज जनरली गल्फ कंट्रीज में होता है। अब RO technique की बात करें तो इसमें एक ऐसी प्रेशर वेसल ली जाती है जिसमें एक हाई प्रेशर पंप फिट होता है और उसमें एक सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन भी फिट होती है। अब इस प्रेशर वेसल में सॉल्ट वाटर फीड करते हैं और उस पर प्रेशर अप्लाई किया जाता है, जिससे कि सॉल्ट सॉल्यूशन प्योर वाटर में कन्वर्ट हो जाता है। अब RO technique में जो वाटर की फ्लो होने की रेट है उसको हम इस फॉर्मूले की हेल्प से कैलकुलेट कर सकते हैं। यहाँ डेल पी हो जाएगा hydraulic pressure differential across the membrane, del pi हो जाएगा osmotic pressure differential across the membrane, K W हो जाएगा मेम्ब्रेन परमिएबिलिटी कोफिशिएंट, ए हो जाएगा मेम्ब्रेन का एरिया और डेल्टा हो जाएगा मेम्ब्रेन की थिकनेस।